हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नाइन इंग्लिश का the spider and the fly, जो कि क्लास फाइव का चैप्टर नाइन है। तो शुरू करते हैं the spider and the fly, जो कि मैरी हॉविट द्वारा लिखा गया है। तो शुरू का देखते हैं। Will you walk into my parlour said the spider to fly. Spider जो है फ्लाई से बोलता है, क्या तुम मेरे पार्लर में आओगी? 'Tis and prettiest little parlour that ever you did spy. शायद ही इतना अच्छा पार्लर तूने अपने लाइफ में कभी देखा होगा। The way into my parlour is up a winding stair and I have many pretty things to show you when you get there. तो कह रहा है कि मेरा पार्लर जो है ना, यहाँ आने के लिए विंडिंग स्टेयर है, मतलब हवा में झूलता हुआ जो है ना स्टेयर है, उससे आपको आना है। और यहाँ अंदर आने के बाद काफ़ी ऐसे इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो मैं तुम्हें दिखाऊंगी। तो अब जो है ओ नो नो, अब जो फ्लाई जवाब देती है नहीं नहीं नहीं, to ask me is in vain, मतलब तुम जो मुझसे पूछ रही हो या मुझसे कह रही हो वो ज़रूरी नहीं कि मैं आ जाऊँ। For who's go up the winding stair will never come down again, क्योंकि जो भी तुम्हारे स्टेयर में गया है या फिर तुम्हारे घर में गया है वापस वो कभी नहीं आया है। यह जो है फ्लाई जो है स्पाइडर से बोलती है। और तो इसी चार लाइन से पांच लाइन से ये पता चल गया कि यहाँ पे स्पाइडर जो है कैसे भी करके फ्लाई को फुसला के अपने पास लाना चाहती है ताकि वो उसको शिकार कर सके और फ्लाई जो है अपने आप को बचा रहा है। I am sure you must be very dear with soaring up so high, will you rest upon my little bed. तो स्पाइडर फिर से जो है कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है कि मैं श्योर हूँ कि तुम बहुत हाई हाई पे उड़ान भरती हो, उड़ती हो, तुम थक गई हो, सो तुम आकर जो है मेरे बेड पे रेस्ट कर सकती हो। पहले पार्लर वाला चाल चलती है, फिर अब बेड वाला। स्पाइडर जो है फ्लाई से बोलती है there are pretty curtains drawn around the seats and the thin. कर रहा है आपको स्पाइडर बोल रहा है एंड से कि काफ़ी अच्छे अच्छे कर्टेन्स मतलब सजा के मैंने रखे हुए हैं, काफ़ी अच्छे सीट्स है जिस पे तुमको काफ़ी आराम मिलेगा। And if you like to rest a while, कुछ तुम कुछ देर के लिए रेस्ट करना अगर चाहती हो तो आई सिंगली टॉक you N, तो फिर मैं तुम्हें इस तरह का व्यवस्था प्रोवाइड करा सकती हूँ कि तुम यहाँ पे आ के रेस्ट कर लो। फिर एंट बोलता है ओ सॉरी फ्लाई बोलता है oh no no, for I have often heard, मैंने सुना है कि they never never wake again who sleep upon your bed, जो भी तुम्हारे बेड पे सोया है दोबारा कभी जगा नहीं है, मतलब तुम उसे मारकर खा जाती हो। इनडायरेक्टली यही बात हुई ना। तो जैसा कि फिगर में हम यहाँ देख रहे हैं कि यह जो है ये स्पाइडर है, क्या है यह स्पाइडर है, और आपका ये हो गया फ्लाई। तो फ्लाई को स्पाइडर क्या कर रहा है, कन्विंस कर रहा है, बट फ्लाई जो है कन्विंस नहीं हो रही है। अब आगे चलते हैं।
Said the cunning spider to fly. Cunning एक एडजेक्टिव होता है जो कि स्पाइडर के आगे लग गया, जिसका मतलब हुआ अच्छा नियत नहीं रखना। तो यह जो षड्यंत्रकारी जो स्पाइडर जो है वो फ्लाई से बोलती है, dear friend what can I do, मैं क्या कर सकती हूँ, to prove the warm affection I was I have always felt for you, मैं हमेशा तुम्हारे लिए अच्छा सोचती हूँ। I have within my pantry good store of all that nights, I am sure you have very welcome, will you please to take a slice. तो यहाँ पर जो है ना स्पाइडर बोल रहा है कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकती हूँ, मैं तुम्हारे बारे में हमेशा अच्छा सोचती हूँ, मेरे पास काफ़ी अच्छे अच्छे स्टोर हैं, अच्छे अच्छे सामान रखे हुए हैं जो कि मैं तुम्हें दे सकती हूँ, तो क्या तुम एक स्लाइस लेना पसंद करोगी। तो स्टूडेंट्स हमें ध्यान में देखना है, जब पहली बार में इसने पार्लर का लालच दिया, दूसरी बार में इसने बेड पर रेस्ट करने का लालच दिया और तीसरी बार में इसने स्लाइस का लुभावना दिया, मतलब तीन बार में तीन लालच इसने दिए फ्लाई को। ओ नो नो, फिर से फ्लाई बोलती है नहीं नहीं, kind sir that can not be, that can not be, I have heard what's in your pantry, I do not wish to see. मैंने सुना है कि तुम्हारा स्लाइस जो लेता है फिर वो दोबारा कभी होश में नहीं आता है, and I do not wish to see you, इसलिए मुझे तुम्हारा स्लाइस देखना भी नहीं है। अब अगला लाइन है स्वीट क्रिएचर। अब जो है ना स्पाइडर फुसला रहा है फ्लाई को स्वीट क्रिएचर, मतलब काफ़ी अच्छी दिखने वाली क्रिएचर। स्पाइडर बोलता है you are witty and you are wise, तुम काफ़ी समझदार और।